इस कल से चुनाव परचार शुरू है आज 19 कैंडिडेट जनाएक जनता पार्टी के और एक कैंडिडेट जिसका फॉर्म भी इनकंप्लीट था उसका एज इंडिपेंडेंट नॉमिनेशन है और मैं मानता हूँ बड़ी मजबूती के साथ सभी साथी चुनाव लड़ रहे हैं परसो से दोक्रजेसिंग चोटला जी के और सभी नेताओं को कारेक्रम राजिसतान में शुरू हो जाएंगे और जो गती है परार के उसको लेगए और मेरा तो आज भी मानना है कि जो बात《ठेसिंग चोटला जी ने ने कहीं थी सीकर की रैलि ने कि चावी का निशान होग वो चावी राजस्तान विदात सभा का ताला की तुछ इस तरह की बादने की गए कि हर्याना चोड़ के राजस्तान की दरब देजे पिन चोदरी देविलाल जी कभी हर्याना राजस्तान में बेदबाव रखते थे डॉक्टर आजे सिंग चोटला जी तो खुद दो बार वहां से विदायक बने है और देज लोगों की ये सोच है ये कहते है कि वहां छोड़ के चलेगा वो सायद खुद एक नया कदब रखने से डुरते है है हमारे दो शुरुवात है चार साल में पार्टी संक्ठन को डॉक् से अच्छी मात्रा में विदायक चुन करें है कि यह सिंग इस तरह की विदान स्वा मैं मानता हूं कि आज के दिन जो स्तिती है उसके अंदर की फैक्टर जो रीजनल दल है जो इंडिपेंडेंट्स है वो प्ले करेंगे और आने वाले बविश्य में राजिस्तान विदान स के अंदर जो किसान वर्ग है उसकी ताकत बड़ी मात्रा आप कुछ कितने दिन अब राजिस्तान में रहने वाले इस वह पांच से छे दिन आने वाले बविश्य में राजिस्तान वाले जैसे आदेश देख जाओ कि मानता हूं चार साल के अंदर चार साल पहले दिपावली के ही अफसर पर रियाना प्रदेश ने एक स्टेबल स्टेर सरकार को बनाया और इस अलाइंस ने चार साल में हर सेक्टर में स्टेट को प्रगति के पच पर चड़ाया है आज के दिन चाहे और स्टेट के मुकाबले में टैक्स के लेक्शन हो, और स्टेट के मुकाबले में हमारे हां इंडर्स्ट्री का आणा हो, रोजगार के अफसर पैदा करने हो, इनोवेशन हो, स्टार्ट अप्स हो, चाहे इवेशन सेक्टर हो, डिफेंस सेक्टर हो, हर पर प्रदेश की उन्नती में अपनी इस्सेदारी दिये और मैं मानता हूँ यह इस्सेदारी आगे माले समय में मारे प्रदेश को और तरक्की के साथ आगे दिये